दो साल पहले शुरू हुई एक मुहिम, मीडिया में एक नया आंदोलन, शपथ झूठ को बेनकाब करने की, संकल्प सच को आप तक पहुंचाने का, और इस क्रांति को मिला आपका साथ। हर दिन हमसे जुड़े लोग 10 लाख 70 करोड़ से ज्यादा दर्शक हमें देख चुके हैं। अब है आपकी बारी। उत्तर प्रदेश में नए आंदोलन की तैयारी। आपका Capital TV अब और स्पेशल और फ्रेश। Capital TV UttarPradesh.
नमस्कार, हमारे नए शो यूपी का दंगल में आपके साथ में फरहा सिद्दीकी। अपने शो यूपी का दंगल में हम हर रोज आपको बताएंगे उत्तर प्रदेश की सियासत के नए नए उतार चढ़ाव। यूपी में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं, तो ऐसे में तमाम राजनीतिक दलों में अपनी पकड़ को बनाए रखने के लिए राजनीतिक दाव पेच लगने शुरू हो गए। इस बीच Nishad Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर संजय निषाद ने एक बड़ा बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि बीजेपी पहले अपने तीनों वादे पूरे करे, तभी वो बीजेपी का आने वाले चुनाव में साथ देंगे। निषाद के नए तेवरों से यूपी के आगामी विधानसभा चुनाव में मुश्किलें बढ़ती दिखाई दे रही हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात के बाद वो लखनऊ पहुंचे थे, जहां उन्होंने कहा कि बीजेपी पहले केंद्रीय सरकार में हिस्सेदारी, राज्य सरकार में हिस्सेदारी और राज्यसभा सदस्य के वादे को पूरा करे, तभी वो आगे आने वाले चुनाव में पार्टी का साथ देंगे। और इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, Nishad Party की हम बाद में बात करेंगे, लेकिन पहले हम बात करते हैं कल जिस तरह से मुख्यमंत्री ने अचानक से केशव प्रसाद मौर्य से मुलाकात की, आपने हालांकि कह दिया था कि इस मुलाकात के बाद एक सुर में सुर मिलाते नजर आएंगे और वही हुआ बिल्कुल।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी संघ से बनी हुई पार्टी है और उसका एक डिसिप्लिन है, उसके बाहर कोई नहीं जा सकता।
जी।
और मैंने पहले भी कहा है कि इस पार्टी के अंदर इंडिविजुअल की कोई हैसियत नहीं है। बड़े-बड़े लीडर्स जिन्होंने संगठन की बातों को नहीं माना, पार्टी छोड़ के चले गए, गर्त में मिल गए, फिर वापस उनको पार्टी में आना पड़ा।
जी।
कई सारे लोग हैं, आप देखिए किस तरह के दर दर के ठोकरे खाने के बाद वो, जैसे उमा भारती, उमा भारती किसी ज़माने में मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी लीडर हुआ करती थी,
जी। जी।
जो लोग उस चीज़ को, जो नया जनरेशन है उस चीज़ को नहीं जानता, नहीं देखा हो, सोशल मीडिया का ज़माना नहीं था वो, लेकिन वो जब भाषण देने पहुंचती थी तो लाखों की संख्या में लोग उनको सुन, और दोनों मुट्ठी भींच करके वो तस्वीरें जो उनकी आती थी, अचानक से उनका झगड़ा हो गया, वो पार्टी छोड़ के चली गई।
भीड़ लग जाया करती थी। जी।
पार्टी छोड़ के चली गई तो मालूम चला कि वो कहीं की नहीं रही।
जी।
और उसके बाद वापस वो भारतीय जनता पार्टी में आई तो मध्य प्रदेश में उनको एंट्री ही नहीं दी गई।
जी।
वो चुनाव भी लड़ती हैं, काम भी करती हैं, तो वो उत्तर प्रदेश में करती हैं। अब केशव प्रसाद मौर्य, उमा भारती की जो वो शख्सियत थी, जो हैसियत थी, जो साख थी, जो पॉपुलैरिटी थी, उसके सामने जीरो बटा सन्नाटा है।
जी। जी जी बिल्कुल।
लेकिन फिर भी इच्छा हर व्यक्ति के मन में हो सकता है और कोई बुरी बात नहीं है ये, लेकिन जिस हिसाब से एक डिसिप्लिन पार्टी इन चीज़ों को सॉल्व करती है, चूंकि चुनाव नज़दीक है, चुनाव नज़दीक है तो पार्टी के अंदर भी बहुत सारे लोगों की जो इच्छाएं हैं, उनकी कामनाएं हैं, उनका जो एम्बिशन है, लेके आएंगे, वो वाजिब भी है।
हर व्यक्ति जी जी। जी। जी, वो सामने तो लेकर ही आएंगे पार्टी के। जी जी।
आपकी पार्टी के अंदर कैसा मैकेनिज्म है, उन सब चीज़ों को हैंडल करने का, उससे ये तय होता है कि आप किस हिसाब से पार्टी चला सकते हैं, किस हिसाब से आप, जिस एग्जाम्पल आप देख लीजिए, आज क्या हुआ, पंजाब में चुनाव हो रहे हैं, कांग्रेस पार्टी टूट के कगार पे है।
जी। जी।
अमरिंदर सिंह ने साफ साफ कह दिया कि उन्हें नहीं चाहिए, मैं तो ना डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनने दूंगा, ना उसे पीसीसी चीफ बनने दूंगा, ना नवजोत सिंह सिद्धू मुझे पसंद ही नहीं है। आज मुलाकात होनी थी सोनिया गांधी से, तो एक सूबे में जहां चुनाव होने वाले हैं उसका चीफ मिनिस्टर, आपका पार्टी का जो चेहरा बनने वाला है, वो सोनिया गांधी से मिलने की गुजारिश करता है और आप उसे वक्त नहीं देते हैं।
जी।
ऊपर से नवजोत सिंह सिद्धू अपनी ही पार्टी के खिलाफ वो बयानबाजी कर रहे हैं।
जी।
तो इसका मतलब ये है कि जो ग्रीवांस मैकेनिज्म जो है कांग्रेस पार्टी में, वो सही नहीं काम कर रहा, इसलिए लोग बाहर भी आते हैं, इस तरह की बयानबाजी भी करते हैं, टूट हो जाती है, मसला खराब हो जाता है।
जी। जी।
अब मालूम चल रहा है कि दोनों कांग्रेस पार्टी जो दोनों जो लीडर लड़ रहे हैं, दोनों अपना अपना सेटिंग अलग करके बैठे हुए हैं, दोनों अलग अलग पार्टी बनाने के मूड में हैं, ऐसी खबरें आ रही हैं।
जी जी।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी चूंकि यहाँ पे जो ग्रीवांसेस हैं उसको किस तरह से सेटल किया जाए उसका पूरा मैकेनिज्म है।
जी।
और इसलिए मैंने कल कहा था कि भाई ये कल तक जो है वो कहेंगे कि जो पार्टी के साथ हैं योगी जी, पार्टी जो जिम्मेदारी देगी वो हम निभाएंगे।
जी जी। जो पार्टी जिम्मेदारी देगी वो हम निभा लेंगे, यही कहा था कल। जी जी डॉक्टर साहब, यहाँ पे एक बड़ा सवाल ये है कि पार्टी के जो अंदर के नेता हैं वो तो मान ही गए हैं, पार्टी मना ही लेगी और पार्टी का अपना वो है वो, लेकिन अगर जो पार्टी के सहयोगी दलों की हम बात करें, जिस तरह से संजय निषाद ने अपने तेवर दिखाए हैं, तो क्या पार्टी को सहयोगियों से कुछ झटका लग सकता है या सहयोगियों की वजह से मुश्किल दिख सकती है इस चुनाव में बीजेपी को?
देखिए, हर जो भी कोई पार्टी है, जो छोटी हो या बड़ी हो, सब चाहता है उसके सारे लोग मंत्री बन जाएं, उनको राज्यसभा भेज दिया जाए, लोकसभा भेज दिया जाए।
जी जी जी
चुनाव में जब गठबंधन हो तो ज़्यादा से ज़्यादा सीटें उन्हें मिले, ज़्यादा से ज़्यादा उनके उम्मीदवार हों, ये बट नेचुरल है, है ना।
जी जी
तो जब भी चुनाव होते हैं तो अलायंस में आप ये देखिए, चाहे वो यूपी हो चाहे वो एनडीए हो, जब भी अलायंस की बात होती है तो वो निगोशिएशन जो है उसी हिसाब से होता है।
जी
ये ठीक वैसा ही है कि आप सामान खरीदने जाती हैं बाजार में और वो दाम जो है कुछ हिसाब से बताता है कि जो आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा है, तो आप क्या करते हैं, आप बार्गेनिंग करते हैं।
जी जी जी
ये तो पॉलिटिशियंस है, यहाँ तो उनकी उनका जीवन स्टेक पे लगा हुआ है, उनका पूरा करियर स्टेक पे लगा हुआ है, तो बार्गेनिंग होती है।
जी जी
ये डेमोक्रेसी और हिंदुस्तान के खास करके जो गठबंधन की जो राजनीति है उसका ये एक पार्ट एंड पार्सल है।
जी
तो निषाद साहब कह रहे हैं कि भाई हमें हिस्सेदारी चाहिए केंद्रीय सरकार में भी, राज्य सरकार में भी हिस्सेदारी।
जी जी
ये हिस्सेदारी जो है वो कहिए इसको एक ढके छुपे शब्दों में उसको जो है मांग की जा रही है। वो ये कह रहे हैं कि हमें केंद्र में भी मंत्री बनाओ और राज्य में भी, राज्य राज्य में भी मंत्री बनाओ और मुझे राज्यसभा भी भेजो आप।
जी। केंद्र में भी चाहिए, राज्यसभा में भी चाहिए, राज्य जी जी, और तभी पार्टी साथ देगी, नहीं तो पार्टी चुनाव में साथ नहीं देगी।
तो ये आप ये जो बार्गेनिंग है, इन्होंने तीन मांगे मांग की है कि भाई हमें हो जाए।
जी रखिए। जी
अब ये तीन मांग इसलिए मांगी जा रही है कि एक तो केंद्र के अंदर रिसफलिंग होने वाला है, नीतीश कुमार जी आज दिल्ली में हैं, वो दिल्ली में प्रधानमंत्री से भी मिलेंगे, बीजेपी के लीडर से भी मिलेंगे और वो इस बात के लिए निगोशिएट करने जा रहे हैं।
जी जी
हालांकि वहाँ उनकी सरकार चल रही है, बिहार में बीजेपी के साथ गठबंधन है, लेकिन यहाँ पे वो समर्थन भी दे रहे हैं।
जी जी चल रही है,
एनडीए के एक घटक रूप में जेडीयू जेडीयू साथ में है, सरकार के साथ है।
केंद्र में भी साथ है। जी
लेकिन पिछली बार ये हुआ था कि चूंकि बहुमत बहुत ज़्यादा आ गया, 300 पार कर गई बीजेपी, तो बीजेपी ने एक फार्मूला बना दिया कि हर जो घटक दल है उससे एक एक शख्स को बाकायदा हम मंत्री बनाएंगे।
जी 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 जी
तो नीतीश कुमार उसमें रूठ गए, उन्होंने कहा हमको नहीं चाहिए।
जी।
वो उन्होंने मना कर दिया कि भाई हमें नहीं चाहिए। वो चाह रहे थे कि कम से कम दो तीन लोगों को एडजस्ट किया जाए, क्योंकि जितने भी घटक दल हैं उसमें सबसे बड़ी पार्टी जेडीयू है, सबसे ज़्यादा एमएलए जो हैं वो जेडीयू के पास, एमपीज वो जेडीयू के पास है।
जी। जेडीयू है। जी। एमपी।
तो उन्होंने नहीं माना, तो नहीं माना तो इन लोगों ने भी कहा कि नहीं माना तो नहीं मानो, बार्गेनिंग वो नहीं हो पाया, सौदा तय नहीं हुआ, आपने वो दुकान से आपने नहीं लिया सामान, आप आगे निकल गए।
जी। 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 जी।
अब फिर से ये निगोशिएट हो रहा है, तो उसी पे ये निगोशिएट करने आ रहे हैं भाई कि क्या फॉर्मूला हो, क्योंकि इस दौरान जब 2019 के जो रिजल्ट आए और जो अभी की जो स्थिति है इसमें एक फंडामेंटल चेंजेस हैं।
जी। जी।
वो क्या है, अकाली दल नहीं है, शिवसेना नहीं है, कई सारे जो पुराने जो एनडीए के जो लोग थे वो एलजेपी नहीं है।
जी। जो साथ जी।
तो ये सारे के सारे कवायद जो है उसी चीज़ में चल रही है कि भाई आप कितने लोगों को आप ले सकते हैं, कौन सा मंत्रालय मिलेगा, कौन सा नहीं मिलेगा, कुछ तो ये सारे निगोशिएशंस निगोशिएशंस राजनीति में ये नॉर्मल एक प्रैक्टिस है।
जी। जी। जी।
तो अब निषाद जी को भी लगता है कि लगे हाथ जो है केंद्रीय मंत्री भी मिल जाए, हालांकि उनको मालूम है कि ये मांग उनकी पूरी नहीं होगी।
कि उन्हें मिल जाएगा सब कुछ। जी। जी।
फिर वो दूसरा मांग कर रहे हैं कि चलो भाई वो हिंट है, जैसे
नहीं, उन्हें डॉक्टर साहब ये लगा होगा ना कि तीन मांगे रख दी, कोई ना कोई तो मान ही जाएगी इसमें से।
एग्जैक्टली, जब आप दाम आपने ऐसा रख दिया कि वो कहीं ना कहीं वो सेटल करने के लिए जो है आपने रास्ता छोड़ दिया है। अब वो ये भी करें कि राज्य में भी हिस्सेदारी चाहिए, तो राज्य में भी मंत्री बनाया जा सकता है, तो ये एक मांग है।
जी।
और तीसरा मांग है कि हमको राज्यसभा भेजिए।
राज्यसभा भेजिए।
तो ये तीन मांग जो है इसमें फिर निगोशिएशन होगा।
जी।
वो बातचीत करके मुलाकात करके तो आ गए, और उसके बाद मुलाकात के बाद लखनऊ पहुंच के इस तरह के डिमांड कर रहे हैं, तो जो पॉलिटिकली जो समझ में आ रहा है वो ये कि इनकी इन तीनों मांगों को खारिज कर दिया गया।
जी। जी।
अब दूसरा ये है कि निषाद साहब अकेले, जिसको कहते हैं ना, वो उतनी बड़ी भी पार्टी नहीं है कि वो अकेले दम पे कुछ माने बड़ा कारनामा कर सकते हैं।
जी। जी।
ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आप कांग्रेस के साथ जाएंगे या समाजवादी पार्टी के साथ जाएंगे या फिर बीएसपी के साथ जाएंगे, तो ये उनके सामने भी ऑप्शंस होगा।
बीएसपी के साथ जाएंगे। जी।
आपको ये सारे चीज़ों को देखना होगा कि भाई आप किसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा आप ये कर सकते हैं। तो ये बात बीजेपी के लोग भी जानते हैं कि भाई तुम्हारे पास रास्ता कहाँ है, तुम्हारे पास किधर जाओगे, तुम्हारा रास्ता क्या है, तो उस पर ये निगोशिएशन होगा।
जी। जी।
मुझे लग रहा है कि निषाद साहब को मनाने की कोशिश की जाएगी। उनके डिमांड तीन में से एक डिमांड को जो है वो पूरा किया जा सकता है, जैसे कि राज्य में जो सरकार है उनमें उसको हिस्सेदारी मिल सकती है, एक मंत्री पद दिया जा सकता है और उसके बाद फिर ये मसला सेटल किया जा सकता है।
जी। जी। उसमें उनको हिस्सेदारी दे दी जाएगी। जी। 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 जी।
तो कुल कुल मिलाकर के बात इतनी सी है चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, बीएसपी हो, कांग्रेस हो, बीजेपी हो, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, चुनाव से पहले हर पार्टी में कोलाहल थोड़ा सा वो लाजमी है।
जी। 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 जी।
वो इसलिए कि हर इंडिविजुअल लोग अपनी आकांक्षाओं को सामने रखते हैं।
जी।
उनको मालूम है कि चुनाव से पहले अगर हम अपनी चीज़ों को नहीं रखेंगे, चुनाव के रिजल्ट के बाद तो पता नहीं क्या होगा नहीं होगा, तो वो सारे लोग करते हैं।
पता नहीं क्या होगा।
जब अलायंस करना होता है तो उसके बाद उसमें भी जो है बहुत जोर ज़बरदस्ती करना पड़ता है, बार्गेनिंग करनी पड़ती है।
जी।
अभी तो ये बीजेपी के साथ ये हो रहा है, निषाद साहब ने ऐसा कर दिया। अभी जो कल राष्ट्रमंच के इस पे गए थे, आरएलडी के जो लीडर हैं जयंत, वो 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 भी किसी के साथ अलायंस करेंगे, ये समाजवादी के साथ कर सकते हैं, कांग्रेस के साथ कर सकते हैं, बीएसपी के साथ कर सकते हैं, तो उनके लिए भी खुला रास्ता है।
जी। अभी तो जी।
तो वो जिनके साथ करेंगे उनके साथ फिर वो बार्गेनिंग करेंगे। तो ये बार्गेनिंग is part of, हाँ, ये इट्स पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स.
तो अभी चलेगी, अभी अभी तो चुनाव में वक्त है।
Nishad साहब की खबर आज जो है वो प्रमुखता से आई है, इसलिए ये इन चीज़ों को समझना जरूरी था।
जी। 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 जी डॉक्टर साहब चलिए बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
तो उत्तर प्रदेश में बीजेपी में बीते दो दिनों से गहमा गहमी का माहौल चल रहा है। संघ के पदाधिकारियों की मौजूदगी में सीएम योगी और डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य की मुलाकात से सब कुछ दुरुस्त करने की कोशिश की जा रही है। पार्टी नाराजगी और असंतोष को खत्म करने की कोशिशों में जुट गई है। पार्टी के राष्ट्रीय संगठन मंत्री बीएल संतोष तीन दिन के लखनऊ दौरे पर हैं और संघ के पदाधिकारियों से उनकी बैठकों का सिलसिला लगातार जारी है। इस विधानसभा चुनाव में पार्टी 300 पार के नारे के साथ चुनावी मैदान में उतरेगी, लेकिन 300 पार वाला पार्टी का ये नारा कितना कामयाब होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो अगर आपको हमारे प्रोग्राम पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।
दो साल पहले शुरू हुई एक मुहिम, मीडिया में एक नया आंदोलन, शपथ झूठ को बेनकाब करने की, संकल्प सच को आप तक पहुंचाने का, और इस क्रांति को मिला आपका साथ। हर दिन हमसे जुड़े लोग 10 लाख 70 करोड़ से ज्यादा दर्शक हमें देख चुके हैं। अब है आपकी बारी। उत्तर प्रदेश में नए आंदोलन की तैयारी। आपका Capital TV अब और स्पेशल और फ्रेश। Capital TV UttarPradesh.